Hi everybody, welcome to Abhimanyu IAS, India's best platform for UPSC and State Civil Services examination. जैसे आपको पता है कि हम Issue and Analysis की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सीरीज़ चला रहे हैं आपके सब एग्जाम्स के लिए। उसी सीरीज़ के एनवायरमेंटल टॉपिक के अंदर आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही ज़्यादा interesting topic Sustainable Development. Abhimanyu IAS पिछले 23 ईयर्स से ऑलमोस्ट 2000 से ज़्यादा यूपीएससी और स्टेट सिविल सर्विसेज में सिलेक्शंस दे चुके हैं और हमने टॉपर्स भी बहुत प्रोड्यूस किए हैं। आने वाले 2023-24 को टारगेट करने के लिए हमारा बैच जो है वो स्टार्ट हो चुका है। अगर आपको उस बैच में एनरोल करना है तो लिंक, अ, दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप उसको जो है, अ, क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए without wasting any more time हम स्टार्ट करते हैं with the topic Sustainable Development. Sustainable Development की अगर मैं बात करूं तो, अ, Sustainable Development क्यों न्यूज़ में था और इसका क्या मतलब होता है, सो हम बेसिक्स से स्टार्ट करेंगे और देखेंगे कि भाई ये न्यूज़ में क्यों था। देखिए, न्यूज़ में इस वजह से था because हमारे भारत की सबसे इम्पॉर्टेंट जो प्लानिंग की ऑर्गेनाइजेशन है नीति आयोग, उन्होंने रिसेंटली, अ, थोड़े समय पहले 6-7 महीने पहले एक बहुत ही important Sustainable Development Goal Index report release की थी, जिसको एसडीजी इंडेक्स रिपोर्ट बोलते हैं। ये बेसिकली कॉन्टेक्स्ट था इस पर्टिकुलर न्यूज़ को कवर करने का। और इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में उन्होंने हाईलाइट किया है कि कैसे स्टेट्स हमारे देश की Sustainable Development गोल्स को अचीव करने के कितने वहाँ तक पहुँच चुके हैं, मतलब उन्होंने कितना अचीव जो है वो कर लिया है। इस चीज़ के रिस्पेक्ट में मुझे लगा कि it's very important and pertinent for you guys to understand कि exactly what is Sustainable Development. तो सबसे पहली हम सिंपल बेसिक डेफिनेशन देखेंगे कि Sustainable Development का मतलब क्या होता है। और ये डेफिनेशन है, अ, बहुत ही famous definition of Brundtland, G H Brundtland की बहुत ही फेमस डेफिनेशन है Sustainable Development के ऊपर। जी एच ब्रंटलैंड, अगर मैं इनके बारे में आपको बताऊं तो ये डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर भी रहे थे बैक इन द डे, और ही was also the Norwegian prime minister. तो नॉर्वेजियन प्राइम मिनिस्टर और डब्ल्यू एच ओ के डायरेक्टर जी एच, जी एच ब्रंटलैंड की बहुत ही ज़्यादा फेमस डेफिनेशन है Sustainable Development की। पहले मैं डेफिनेशन रीड करूंगा फिर मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। Sustainable Development is defined as meeting the needs of the present without compromising the ability of the future generations to meet their own needs. तो हम बात करते हैं इंटर जनरेशनल इक्विटी की। इंटर जनरेशनल इक्विटी का मतलब है कि आज हमें अपनी डेवलपमेंट प्रोसेसेस, अपने डेवलपमेंट ऑब्जेक्टिव्स इस हिसाब से अचीव करने चाहिए कि हम फ्यूचर जनरेशन्स की डेवलपमेंट ऑब्जेक्टिव्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ ना करें। मतलब कहने का मतलब ये है कि हमें रिसोर्सेज को जुडिशियसली यूज़ करना चाहिए। ऐसे नहीं है कि हम रिसोर्सेज को जो है अनजुडिशियसली यूज़ कर ले ताकि हमारी आने वाली जनरेशन्स के लिए रिसोर्सेज बचे ही ना। ऐसी डेवलपमेंट जो अकेला हमारी जनरेशन को नहीं, फ्यूचर जनरेशन्स की रिसोर्सेज को भी रिस्पेक्ट देती है, ऐसी डेवलपमेंट को हम Sustainable Development की कैटेगरी में डालते हैं। So Sustainable Development basically talks about what is called equity. Equity का मतलब होता है कि सबको उतन-, उस हिसाब से मिलना चाहिए जिस हिसाब से उनकी क्षमता है। सो इक्विटी बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पे जो इक्विटी की हम बात कर रहे हैं वो इंटर जनरेशनल इक्विटी की बात कर रहे हैं। इंटर जनरेशनल का मतलब है कि एक जनरेशन नहीं, आने वाली जनरेशन्स के लिए भी हमें, अ, डेफिनेटली कुछ ना कुछ स्पेस जो है वो रखनी पड़ेगी। अगर हम Sustainable Development को और अंडरस्टैंड करें तो इसके अंदर तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके ऊपर हम फोकस हमें करना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है एनवायरनमेंट। हमें एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन करनी चाहिए अगर हमें Sustainable Development के ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करना है। सेकेंड ऑब्जेक्टिव होता है इकोनॉमिक। इकोनॉमिक का मतलब है कि हमें इकोनॉमिक जैसे पॉवर्टी और इंडस्ट्रियलाइजेशन और ये सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करना चाहिए। और फाइनली है सोशल। सोशल का मतलब है कि एनवायरनमेंट और इकोनॉमी के साथ साथ हमें ये भी इंपॉर्टेंट है कि सोसाइटी को इस चीज़ के बेनिफिट्स हो रहे हैं या नहीं हो रहे। सोशल इक्विटी भी होनी चाहिए, अमीर और गरीब में डिफरेंस, विमेन को एम्पावरमेंट, ये सारी चीज़ें भी Sustainable Development के टॉपिक के अंदर हम कंसिडर करते हैं। सो Sustainable Development हमारे तीन पैरामीटर्स के ऊपर फोकस करता है, which is environment, economy and society. Question ये आता है कि Sustainable Development क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए, अभी मैं, हम ये बात ज़रूर मानते हैं कि एक्सट्रीम पॉवर्टी तो ख़त्म हो चुकी है दुनिया में, लेकिन अभी भी काफ़ी ऐसे दुनिया में पॉकेट्स हैं, काफ़ी जोग्राफीज़ हैं जहाँ पे, अ, एक्सट्रीम पॉवर्टी अभी भी स्टबनली परसिस्ट कर रही है। मतलब बहुत ही ज़्यादा वहाँ पे अभी भी गरीबी है और ये गरीब लोगों को हमें, अ, अबव पॉवर्टी लाइन लेके आना है, उनको बेसिक नीड्स जो है वो प्रोवाइड करनी है। उसके लिए हमें Sustainable Development चाहिए। हमें Sustainable Development चाहिए एनर्जी के लिए, मतलब हम चाहते हैं एनर्जी इंक्लूजन। एनर्जी इंक्लूजन का मतलब है कि हर इंडि-, मतलब, अ, वर्ल्ड में हर इंसान के पास एक अफोर्डेबल, एक्सेसिबल और ग्रीन एनर्जी जो है उसकी प्रोविजन जो है वो वहाँ पे रहे, तो उसके लिए हम Sustainable Development बोलते हैं। और जैसे आपको पता है कि एक बहुत ही बड़ा डेंजर हमारे आसपास घूम रहा है, लर्क कर रहा है, और वो डेंजर है क्लाइमेट चेंज का। और क्लाइमेट चेंज को फाइट करने के लिए, क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम अगर चाहते हैं तो हम चाहते हैं Sustainable Development. इसके अलावा आप देखो कि पॉपुलेशन के बढ़ने की वजह से और हमारा जो मटेरियल कल्चर है इसकी वजह से बहुत ज़्यादा हम नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं। हम अपने metal resources, non metal resources, energy resources, food resources, इन चीज़ों के ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर कर रहे हैं तो ये रिसोर्सेज डिक्लाइन होती जा रही हैं, कम होती जा रही हैं। तो फ्यूचर जनरेशन जो हैं वो सेफ नहीं हैं, क्योंकि at the end of the day अगर हमने सारी रिसोर्सेज ही कंज्यूम कर ली तो हम आने वाली जनरेशन के लिए क्या छोड़ के जाएंगे। हम चाहते हैं Sustainable Development ताकि डिक्लाइनिंग नेचुरल रिसोर्सेज को हम जो है वो रोक सकें, उसकी डिक्लाइन को रोक सकें। और फाइनली हम चाहते हैं जो Sustainable Development है फॉर आवर ओन एग्जिस्टेंस। हमारे ह्यूमन स्पीशीज़ की एग्जिस्टेंस ही इस चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट है कि आज हम चीज़ों को कैसे प्रोड्यूस कर रहे हैं, कैसे कंज्यूम कर रहे हैं और कैसे हम उन सब चीज़ों को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। हम चाहते हैं Sustainable Development for our existence. लेकिन Sustainable Development के अचीव करने में काफ़ी ज़्यादा चैलेंजेस और हर्डल्स हैं जिसको हमें आइडेंटिफाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि at the end of the day अगर हमें ये चैलेंजेस को आइडेंटिफाई नहीं कर पाए तो फिर हम अपने Sustainable Development के प्रोजेक्ट को अचीव नहीं कर पाएंगे। तो क्वेश्चन ये आता है कि what are the challenges. तो सबसे पहला चैलेंज तो है कि कौन से ऐसे इंडिकेटर्स हैं जिसके ऊपर हमें फोकस करने की ज़रूरत है, तो वो इंडिकेटर्स के ऊपर हमें ढूंढना पड़ेगा। फिर सबसे बड़ी प्रॉब्लम है पैसा, फाइनेंस। हम कहाँ से पैसा लेके आए Sustainable Development गोल्स को अचीव करने के लिए, स्पेशली पॉवर्टी पुअर कंट्रीज़ के अंदर, डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर जहाँ पे रिसोर्सेज की ऑलरेडी शॉर्टेज चल रही है, तो वहाँ पे Sustainable Development गोल्स को लेके आना एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो है वो हो चुका है। Sustainable Development is also not possible जहाँ पे जंग चल रही है, आज जैसे रशिया और यूक्रेन में जंग चल रही है, या फिर सीरिया में जंग चल रही है, या फिर लो इंटेंसिटी वॉर्स जैसे कश्मीर या कुछ ऐसे एरियाज में चल रही है, तो यहाँ पे Sustainable Development गोल्स को अचीव करना बहुत, अ, जो है मुश्किल हो जाता है, because governments और you know societies की प्रायोरिटीज़ जंग की तरफ फोकस हो जाती है। तो ऐसी चैलेंजेस में भी हम एस डी जीज़ को अचीव नहीं कर पाते। फिर डेफिनेटली जब नेचुरल अकरेंसेज आ जाते हैं, कोई डिजास्टर्स आ जाते हैं, उन एरियाज में बहुत मुश्किल है। गवर्नमेंट भी बहुत बड़े एक डायलमा में रहती है, और वो डायलमा है कि प्रॉफिट्स, इमीडिएट प्रॉफिट्स के ऊपर फोकस किया जाए या फिर इन्वेस्टमेंट्स, अ, के ऊपर फोकस किया जाए आने वाली, अ, जो है, अ, प्रोजेक्ट्स के ऊपर, Sustainable Development प्रोजेक्ट्स के ऊपर। फिर लोगों को भी इसके बारे में ज़्यादा अवेयरनेस नहीं है कि Sustainable Development क्या होता है और इसको क्यों अचीव करना है, ये हमारी एग्जिस्टेंस के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो होल्ड करते हैं। ये सारी चीज़ों के ऊपर अभी भी लोग जो है वो जागरूक नहीं है। फिर पावर्टी इरेडिकेशन और Sustainable Development, कई बार इन दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा डिबेट होती है। फॉर एग्जांपल, हम पावर्टी को दूर करने के लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने की कोशिश करते हैं, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए हम इंडस्ट्रियलाइजेशन को प्रमोट करते हैं, लेकिन इंडस्ट्रियलाइजेशन से पोल्यूशन हो जाता है और पोल्यूशन जो है वो अगेन एनवायरनमेंट को इम्पैक्ट करता है और वहाँ पे Sustainable Development हमारा इफेक्ट होता है। तो यहाँ पे एक बहुत बड़ी दिक्कत आती है कि एक, एक जगह पे हमें गरीबी को ख़त्म करना है और दूसरी जगह हमें Sustainable Development को अचीव करना है। और last but not the least, localisation of S D Gs. इसका मतलब है कि ये ना हो कि Sustainable Development और ये क्लाइमेट चेंज जैसी चीज़ें जो हैं ये सिर्फ ग्लोबली एक कॉन्वर्जेशन जो है वो रह जाएं। ये बहुत ज़रूरी है कि ऑन the ground हमारे जो बिल्कुल विलेजेस हैं या छोटे शहर हैं, हम उन एरियाज़ के अंदर भी एस डी जीज़ को लेके जाएं, जिसको हम लोकलाइजेशन ऑफ एस डी जीज़ बोलते हैं, वो भी करने की ज़रूरत है। तो एक बहुत आपके लिए मैं अच्छे कुछ एग्जाम्पल्स लेके आया हूँ इंडिया के विलेजेस में से कि कैसे अभी होपलेसनेस नहीं है, होप है। कुछ ऐसे विलेजेस हैं जहाँ पे एस डी जी गोल्स अचीव करने की उन्होंने कोशिश की है, they are doing interesting projects. तो हम एक एक करके ऐसे विलेजेस को देखते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं जहाँ पे एस डी जीज को अचीव करने की कोशिश की गई है। सबसे पहला विलेज आपके पास आ रहा है which is Khonoma, Nagaland. तो नागालैंड जैसे आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट में बहुत ही हमारा इंपॉर्टेंट स्टेट है, वहाँ पे एक विलेज है खोनोमा, और खोनोमा ने क्या किया है, उन्होंने हंटिंग एक्टिविटीज़ को बिल्कुल बैन कर दिया अपने गांव के अंदर। यानी कि उनके, जैसे आपको पता है कि नॉर्थ ईस्ट और Nagaland specially is known for you know non vegetarian diets, तो हंटिंग एक्टिविटीज़ बिल्कुल बैन कर दी है इन्होंने अपने विलेज के अंदर। इसके अलावा जैसे आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि नॉर्थ ईस्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर प्रैक्टिस की जाती है, झूम कल्टिवेशन, जो बेसिकली एक slash and burn agriculture type होती है, जहाँ पे आदिवासी लोग क्या करते हैं, बर्न करने के पहले तो वो एक फॉरेस्ट को क्लियर करते हैं, फिर वहाँ पे एग्रीकल्चर करते हैं और उसके बाद फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। तो वो जो झूम एग्रीकल्चर है वो एक एनवायरमेंटली बहुत ही प्रेशर करती है एनवायरनमेंट के ऊपर वो एग्रीकल्चर। लेकिन उन्होंने कुछ ऐसा innovative version of jhum agriculture निकाला है जो इको फ्रेंडली वर्जन है। तो वो eco friendly version of jhum agriculture को यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं और इस वजह से ग्लोबली इस पर्टिकुलर विलेज का काफ़ी ज़्यादा नाम देखने को मिला है। सेकेंड इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो मैं आपसे शेयर करूंगा वो है पिपलांत्री राजस्थान की। आप इस फोटो में देख रहे हो बहुत ही बच्चियां आपको दिख रही हैं। इस विलेज ने एक बहुत ही uh, जो है इंपॉर्टेंट uh, uh, मतलब एक उन्होंने ये बोला है कि जब भी एक बेटी इनके विलेज में पैदा होगी तो ये 111 ट्रीज जो है वो प्लांट करेंगे उसके ऑनर में। So that's a very you know interesting thing about this village कि उन्होंने जब भी वहाँ पे एक लड़की का जन्म होता है, गर्ल चाइल्ड होती है, तो सारे विलेजर्स मिलके 111 ट्रीज प्लांट करते हैं उसके ऑनर में। तो ये कहाँ कहीं ना कहीं सोशल इंक्लूजन और Sustainable Development को इंक्लूड करने की बात कर रहे हैं। और ये गर्ल को जैसे नर्चर करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं फाइनेंशियली, वैसे ही जो पेड़ है उसको भी पूरा ये सपोर्ट करते हैं जब तक वो पेड़ बड़ा नहीं हो जाता। और आप देखो कि ये सारी you know effort से विलेजर्स ने ऑलमोस्ट 2.5 मिलियन एलोवेरा प्लांट्स जो है ग्रो किए हैं आसपास। तो इन्होंने सोशल इंक्लूजन को भी अचीव किया और डेफिनेटली इन्होंने एक हेल्थ ऑब्जेक्टिव और विमेन एम्पावरमेंट के पर्सपेक्टिव से भी इन्होंने काफ़ी अच्छा काम करके दिखाया है। इसके अलावा अगर हम देखें एक और बड़ा इंटरेस्टिंग विलेज है ओदनतुराई, ये तमिलनाडु में लोकेटेड है। आप ये दो इमेजेस देख पा रहे हो। फर्स्ट इमेज है पुरानी फोटो ऑफ this village, आप देख रहे हो झुग्गी झोपड़ियाँ आपको दिख रही हैं, लेकिन यहाँ पे अगर आप फोटो देखो तो बहुत अच्छे इन्होंने घर बना लिए हैं। ये विलेज की खासियत ये है कि ये विलेज इलेक्ट्रिसिटी के पर्सपेक्टिव से सेल्फ सस्टेन्ड विलेज है, मतलब इसको कहीं बाहर से बिजली लेने की जरूरत नहीं पड़ती। और इनफैक्ट इन्होंने विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी को यूज़ करके खुद ही अपने आप को इन्होंने इलेक्ट्रीफाई कर लिया है। तो इन, इससे इतना इंटरेस्टिंग हो चुका है कि ये अब तमिलनाडु इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड को भी बिजली सप्लाई कर रहे हैं। मतलब आप देखो इंटरेस्टिंग है कि वहाँ से पहले हम बिजली लेते हैं, लेकिन अब ये बिजली सप्लाई कर रहे हैं टू तमिलनाडु इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड। और इन सारे विलेजर्स ने मिलकर एक प्रोजेक्ट भी बात की है कि पाँच करोड़ रुपए एक्स्ट्रा लगा के हम एडिशनल सोलर और विंड एनर्जी जनरेट करेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है। फिर एक बहुत ही फेमस मेघालय में गांव है माइलोंग, माइलिनोंग, और ये गांव की खासियत सबसे बड़ी ये है कि इन्होंने प्लास्टिक को कंप्लीटली बैन कर दिया है काफ़ी समय से अपने विलेज के अंदर, और स्पॉटलेस क्लीन रोड्स आपको देखने को मिलेंगी। और छोटे बच्चे से लेके बड़े तक सबके अंदर एक इन्होंने वैल्यू इम्बाइब की है कि आप क्लीनिनेस के ऊपर फोकस करो और right from the you know start, right from the birth आप जो है क्लीनिनेस को एक you know way of life बना लो। तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है हमारा Sustainable Development के पर्सपेक्टिव से एक अच्छा एग्जांपल है। इनफैक्ट इसी वजह से इस, इस पर्टिकुलर फील्ड विलेज को clean, cleanest village in India का भी ऑनर मिला है। और last but not the least, ये एक बहुत इंटरेस्टिंग है तेलंगाना के अंदर रामचंद्रपुर विलेज। और रामचंद्रपुर की अगर मैं बात करूं तो ये village is full of eye donors, यानी कि इस कम्युनिटीज़ ने, मतलब यहाँ पे रहने वाले लोगों ने कलेक्टिवली प्लेज किया है कि हमारे जाने के बाद हम अपनी डोनेट करेंगे सारी आईज टू विजुअली चैलेंज्ड। और ये काम किया था इनके सरपंच ने, जो, जिसने सब लोगों को मोटिवेट किया कि सब आई डोनेशन के लिए जाएं। और तो कलेक्टिव जब सब एक साथ इकट्ठे हो गए तो फिर सब सभी अग्री कर गए। और in fact it also won the Nirmal Puraskar award in 2004 and 5, मतलब इन्होंने 2004-5 में ही ओपन डेफिकेशन फ्री कर दी थी अपने गांव को। और सबके पास स्मोकलेस चूल्हा और टैप वाटर की अवेलेबिलिटी है। ये पांच एग्जाम्पल से मैं आपको प्रूव करना चाहता हूं कि there is definitely light at the end of the tunnel, there is hope and there is silver lining, and the silver lining is not from you know any place दुनिया के अंदर, बट हमारे भारत के अंदर ही। और भारत में भी हमारे गांव, हमारे ऐसे गांव हैं जहां पे लोकल लीडर्स ने Sustainable Development को अचीव करने के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स किए हैं। लेकिन दुनिया में क्या कुछ है? यस, वर्ल्ड में एक Sustainable Development गोल्स का प्रोजेक्ट है जो 17 टोटल गोल्स हैं जिनको हमें अचीव करने हैं। ये 17 टोटल गोल्स जो है वो 2015 में इन्होंने डिसाइड किए थे और फाइनली 2030 तक हमें ये 17 टोटल गोल्स को अचीव जो है वो करने हैं। नीति आयोग ने इन 17 गोल्स को अचीव करने के लिए एक पैरामीटर बनाया है स्टेट्स को जज करने के लिए, जिस, जिससे हमने अपनी पूरी की पूरी आज की क्लास शुरू की थी। तो ये नीति आयोग का जो प्रोग्राम है एसडीजी इंडेक्स का प्रोग्राम, इसके अंदर उन्होंने स्टेट्स को रैंकिंग करनी शुरू कर दी है कि कौन सी स्टेट एसडीजीज को इंप्लीमेंट कर रही है और कौन सी नहीं कर रही। और इसके अंदर इन्होंने स्कोर्स देने शुरू किए हैं जीरो टू हंड्रेड। तो जैसे आपके स्कूल में होता है ना कि हंड्रेड वाला टॉपर होता है और जीरो वाला फेलियर होता है, वैसे ही ये स्कोर्स हैं। अगर किसी ने हंड्रेड, हंड्रेड जो है वो कर लिया है अचीव, तो वो 2030 के टारगेट्स को ऑलरेडी अचीव कर चुका है। और जितना स्कोर हायर होगा उतना ही distance to the target achieve greater हो जाएगा। और इसमें इन्होंने चार कैटेगरीज में क्लासीफाई कर दी है, aspirants, performers, front runners and achievers. मतलब वो स्टेट्स जो एस्पिरेंट स्टेट्स हैं जिन्होंने अभी तक कुछ ज़्यादा खास नहीं किया है, इसके अलावा परफॉर्मर जो जो थोड़े बहुत कर रहे हैं, उसके बाद फ्रंट रनर्स जो हमें टॉप कर रहे हैं ऑलमोस्ट, एंड फाइनली अचीवर्स, वो स्टेट्स जो 100% एसडीजी जो गोल्स है वो अचीव कर चुके हैं। और अगर हम टॉप फाइव पोजीशंस को देखें इंडिया में तो केरला इज द टॉपर, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, सिक्किम ते Maharashtra. So these are the topper positions जो हमारी स्टेट्स की आई हैं। तो आप आप लगा के चल सकते हो कि मोस्टली तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका एंड आंध्र प्रदेश, ये कुछ स्टेट्स हैं जो हमारी सदर्न स्टेट्स हैं। तो मोस्टली सदर्न स्टेट्स एसडीजी इंडेक्स पे अच्छा कर रही हैं। और इसके अलावा हमारी जो हिल स्टेट्स है जैसे हिमाचल प्रदेश, जैसे हमारी उत्तराखंड या फिर सिक्किम, ये हिल स्टेट्स भी अच्छा कर रही हैं। तो आप इसको याद करने के लिए ये कर सकते हो कि हमारी जो सदर्न स्टेट्स हैं और हमारी जो पहाड़ी स्टेट्स हैं वो अच्छा कर रही हैं। लेकिन अगर हम बात करें बॉटम फाइव पोजीशंस की, तो इसमें छत्तीसगढ़, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, असम, झारखंड और बिहार, ये कुछ ऐसे एरियाज हैं जो बीमारू स्टेट्स होती थी कभी, तो ये अभी थोड़े से अंडर अचीवर्स हैं इस चीज़ के लिए। जैसे मैंने बात किया कि last but not the least localisation of SDGs बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम एसडीजीज को लोकल लेवल पे लेके जाएं। इस चीज़ के ऊपर भी नीति आयोग का बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसको बोलते हैं कि लोकलाइजिंग एसडीजीज फर्दर। और नीति आयोग इसमें इंडो जर्मन कोऑपरेशन के थ्रू एक नया इंडेक्स लेके आई है कि हम कैसे इसको लोकल लेवल पे लेके जाएं। और इसी पर्सपेक्टिव से एक एसडीजी अर्बन इंडेक्स भी रिलीज किया गया है जिसमें सिटीज़ को इन्होंने रैंक किया है। और आपको पता होना चाहिए कि उस पूरे रैंकिंग के अंदर सबसे जो टॉप की है जिस सिटी ने, उसका नाम है शिमला। तो Shimla has topped the city. इसके अलावा Coimbatore has come second which is southern state of southern city of India, and third is a very interesting union territory of India Chandigarh, जिसको थर्ड रैंक मिला है। तो ये था आज की जो लेक्चर में मैंने Sustainable Development गोल्स के बारे में आपसे बात की। आ, अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you everybody, take care.